जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं तो उसमें अमूमन हम मैथमेटिक्स का बहुत प्रयोग करते हैं। तो कुछ फ़ंक्शंस हैं जो बहुत नॉर्मली हमारे सामने आते हैं, जिसे हमें यूज़ करना पड़ता है। जैसे कि आपके पास एब्सोल्यूट वैल्यू है, स्क्वायर रूट है, मिनिमम मैक्सिमम है, पावर निकालना है या राउंडिंग ऑफ़ है, या साइन कॉस टेन है, फ्लोर है। तो इस तरीके से हमारे पास जो फ़ंक्शन है वो कहाँ में कहाँ मिलेंगे? जावा में हमें वो फ़ंक्शन मिलेंगे मैथ क्लास में। मैथ एक क्लास है, उसके अंदर ये सारे फ़ंक्शन ऑलरेडी बिल्ट इन है। आपको बस डॉट करके कॉल करा लेना है। जैसे कि मैं बताता हूँ आपको, नया प्रोजेक्ट हम बनाएँगे और नया प्रोजेक्ट जावा एप्लीकेशन रहेगा, कोई भी नाम दे दीजिए। आप यहाँ पर नाम दीजिएगा अपना मैथ क्लास, इसका नाम मैथ क्लास दीजिएगा। अब हम इस अपने कोड में आते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि हम क्या चेंज करेंगे इसमें। और केवल मैथ हमें लिखना है, मैथ डॉट करते ही अपने आप सारी चीज़ें दिखा देगा। तो हम यहाँ पर शुरू करते हैं। पहले एक वेरिएबल बना लेंगे, जैसे इंट नंबर और फोर दे देते हैं क्योंकि हम इसका स्क्वायर रूट वगैरह निकालेंगे तो छोटा नंबर हो तो ज़्यादा ठीक है एक्सप्लेनेशन के लिए। अब हमको करना क्या है कि अगर हमें स्क्वायर रूट निकालना है तो हमें केवल आपको बताना है कि आपको मैथ डॉट करना है, ये सारे फ़ंक्शन के पास आ जाएँगे और बस इसके आगे एस क्यू आर टी ले लीजिए और डबल ये चाह रहा है, कोई बात नहीं, रिटर्न रिटर्न में भी डबल देगा आपको, रिटर्न इसका डबल आएगा, डबल में उत्तर आएगा इसका। तो अगर मुझे ये करना है तो क्या करना है, बस system dot out dot print L N में इसको शो करने के लिए मैं डाल दे रहा हूँ ये पर्टिकुलर चीज। और देखिए system dot out dot print L N में math dot S Q R T आ गया। अब इसे हम रन कराते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया कि फोर जो है उसका स्क्वायर रूट टू होता है और रिटर्न में जो उत्तर आ रहा है वो डबल में आ रहा है। मोस्टली सारे फ़ंक्शंस का डबल में ही आता है जो मैथ क्लास के अंदर डिफाइंड है। तो ये तरीका हो गया। इसी तरीके से अब मैं क्या करता हूँ, इसे डॉट करके अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ dot A B S, absolute, absolute function है हमारे पास। मैं माइनस फोर करता हूँ, एब्सोल्यूट वैल्यू क्या करता है कि मैग्नीट्यूड देता है। तो एब्सोल्यूट फ़ंक्शन क्या देना चाहिए, इसे फोर देना चाहिए। तो ये फोर इसका रिज़ल्ट आ गया। तो ये हमारा दूसरा फ़ंक्शन टेस्ट हो गया। इसी तरीके से अब अगर आपके पास कोई वैल्यू है, मान लीजिए एक और दूसरी वैल्यू ले लेते हैं, नंबर वन है हमारे पास, नंबर वन कर देते हैं इसे और फोर ही रहने देते हैं और एक नंबर टू भी कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों वैल्यूज में मिनिमम मैक्सिमम निकालेंगे। नंबर टू थ्री, तो मिनिमम इन दोनों में तीन है और मैक्सिमम चार है। क्या करेंगे, math dot math dot max, max function लेंगे, दो डबल डालने हैं इसमें, तो एक नंबर वन डाल देंगे और एक नंबर टू डाल देंगे। अब देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है आपका। मैक्स क्या है इसमें? क्योंकि मैक्स फोर है इसलिए फोर आ गया। अब अगर मैक्स की जगह मैं इसको मिनिमम कर देता हूँ बस तो इसे रिटर्न करना चाहिए थ्री, बिल्कुल ठीक है, मिनिमम मैक्सिमम। और अगर आप चाहते हैं कि four to the power three हो या three to the power four हो, तो आपको करना क्या है, सिंपल एक P O W function call कर देना मैथ क्लास का, और ये पावर कर देगा इसका। देखिए फोर फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ये आपका जो पावर है, मतलब basically four to the power three है, ये four to the power three sixty four आ गया। ये बात हो गई। अब आपके पास राउंड भी है। राउंड क्या करता है, नियरेस्ट इंटीजर तक ले जाता है। तो मान लीजिए आपके पास एक डबल वैल्यू है, पाई ही ले लीजिए, इज इक्वल टू शायद थ्री पॉइंट वन फोर पॉइंट दीजिए इसे, और मैं इसको दोनों कॉपी पेस्ट कर लेता हूं और आपको यहीं पे कॉपी पेस्ट कर लेंगे। और मैथ डॉट, इसके अंदर मैथ डॉट के अंदर आपको क्या लिखना है, डॉट राउंड। राउंड केवल एक ही वैल्यू मांग रहा है, फ्लोट और डबल दोनों लेता है, और अपने आप इसने पाई उठा लिया क्योंकि एक ही डबल है हमारे पास। 3.14 को राउंड कर दिया 3 में, अगर यहीं पे 3.84 होता तो ये देखिए क्या राउंड करता, इसने 4 राउंड कर दिया, नियरेस्ट इंटीजर वैल्यू में इसने राउंड कर दिया। तो ये बात हुई आपकी मैथ क्लास की। अब जाते जाते एक छोटी सी चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे पास मान लीजिए कोई एक वेरिएबल है इंट नंबर वन, और इस नंबर वन को मैं अभी कुछ नहीं देता हूं या नम, नंबर ही कर देता हूं इसको। मैं ये बताना चाह रहा हूं आपको कि कैरेक्टर और जो जो इंटीजर है दोनों सिमिलर है, दोनों एक तरीके से डील होते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली कैरेक्टर जो है वो भी तो इंटीजर ही होते हैं, एस्की वैल्यूज होती है ना। देखिए कि कैसे मैं आपको एक कैरेक्टर बना के दिखाता हूं, कैरेक्टर सी एच, और उसमें कोई वैल्यू दे देता हूं। मान लीजिए आपके पास एक्स आ गई, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, सी एच में सी एच में हमारे पास एक एक्स का एस की वैल्यू रिटर्न किया है इसने। तो अब सी एच और नंबर दोनों सिमिलर हो गए, क्योंकि इसके पास भी नंबर एस की वैल्यू यानी कि इंटीजर है, इसके पास भी इंटीजर है, तो हम दोनों को एक दूसरे को असाइन कर सकते हैं, यानी कि नंबर को हम is equal to C H कर सकते हैं, यहाँ कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप चाहे तो मैं अब सी एच की जगह नम को प्रिंट कराता हूं, तो एक्स के करस्पॉन्डिंग जो भी आपकी एस की वैल्यू होगी वो प्रिंट हो जाएगी। देखिएगा आप, यहाँ पर इसको हम नंबर कर दें क्योंकि नम है नहीं हमारे पास। आप ये देखिए 120 x is corresponding to 120 S की वैल्यू। आप जैसे अगर आपको पता नहीं है ए की क्या होती है, क्योंकि ए टू जेड जाता है, ए की क्या होती है तो आप देख सकते हैं 97 कैपिटल ए की देख सकते हैं आप, कैपिटल ए की देख सकते हैं आप 65, 97, 65। तो ये जो वैल्यूज आ रही हैं आपकी, ये इसलिए आ रही है कि प्रिंट एल नहीं दिया, इसलिए आपको नहीं दिख रहा है, इसके साथ जोड़ के दिख रहा है। देखिए 65। मैंने ये स्पेसिफिकली चीज क्यों ली है, क्योंकि हमारे प्रोग्राम में हम बहुत ज्यादा इसको यूज करेंगे। स्ट्रिंग कन्वर्ट करना है, नंबर्स के साथ जब we will play with the numbers, बहुत जगह इसका उपयोग होगा। तो आप दिमाग में बिठा लें कि कैरेक्टर और इंटीजर बिल्कुल सेम है, सिमिलर वे में काम करते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी।